नमस्कार दोस्तों, मैं वैद्य विकास मंगल यूट्यूब चैनल के माध्यम से आज आपको ये आप देख रहे हैं, इसको बोलते हैं अमृता गिलोय। अमृता इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि समुद्र मंथन के समय जब भगवान ने अमृत पाने के लिए देवताओं ने प्रयास किया और समुद्र का मंथन किया, उस समय ये उत्पन्न हुई। जब देव और दानवों के बीच युद्ध हुआ तो कलश में से कुछ बूंदें गिर करके तीन औषधियाँ इस भूमि पर उत्पन्न हुई। पहली तो थी आंवला, दूसरी हाड़ और तीसरी अमृता गिलोय। ये दिव्य वनस्पतियां हैं दोस्तों। आइए आज मैं आपको इस गिलोय के गुणों से अवगत कराता हूँ। हम सब जानते हैं कि गिलोय अमृत है। इससे सर्व प्रकार के रोग, कैंसर तक के रोगों में इसको दिया जाता है। सारे रोग इससे दूर होते हैं। ये गिलोय आप देखें, इसके पत्तों के पहचान है। इसके पत्ते जो हैं वो पान के सदृश आते हैं, हल्के से आगे से घुमावदार होते हैं। देखें आप, ये ये पान के सदृश हैं। अब मैं आपको इसके औषधि उपयोग बताता हूँ। गिलोय को वैसे तो पीलिया की सर्वश्रेष्ठ औषधि मानता हूँ मैं। पीलिया के अंदर हम क्या करते हैं कि इसके बढ़िया, ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला, इस प्रकार का कांड ले लेते हैं इसका ये, और इसके 21 दाने की माला बना देता हूँ मैं। उसमें घोड़ा गांठ लगा करके और बच्चे के या बड़े के गले में पहना देता हूँ। उससे वो माला दिन ब दिन बढ़ती जाती है और व्यक्ति का जो पीलिया है वो घटता जाता है और मात्र 11 दिन के अंदर वो पीलिया पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है। उस माला को फिर हम आंकड़े के पेड़ पर डलवा देते हैं। ये तो इसका एक Tantric चिकित्सा रही। अब आइए मैं आपको बताता हूँ, यदि किसी का लीवर फैटी हो गया हो, क्योंकि लीवर में सबसे ज़्यादा टॉक्सिन्स जमा हो रहे हैं, क्योंकि हम जो खा रहे हैं आजकल वो रासायनिक पदार्थ हैं और हमारे लीवर को बहुत ज़्यादा डैमेज कर रहे हैं वो सब, उनको शुद्ध करने के लिए आप सुबह सुबह प्रातःकाल ताज़ा गिलोय के कांड को ले आइए और कुचल करके दो चम्मच रस डेली पीजिए आप। आपके लीवर से संबंधित जो भी बीमारी है उसमें यह शत प्रतिशत लाभ करता है। यदि किसी व्यक्ति को शुगर हो गया हो, शुगर में आराम नहीं आ रहा हो, तो ताज़ा, बासी नहीं, ताज़ा ही लेना है, ताज़ा ही असरकारक है। ताज़ा कांड लीजिए, उसके छोटे छोटे पीस करिए, उनको किसी ओखली में या दस्ते में कूट करके उसका रस निचोड़िए, दो चम्मच रस आप पीजिए तो आपकी शुगर बिल्कुल पूरी तरह से कंट्रोल रहेगी। हमने एक खास बात और देखी है, यदि किसी का यूरिक एसिड बढ़ गया हो, किसी को गठिया बाई हो गया हो, आप देखेंगे कि अंगुलियों के जो पोरे होते हैं वो सूज करके डबल हो जाते हैं, जॉइंट जॉइंट्स पेन करते हैं आदमी के। उसके अंदर यदि इस गिलोय को कूट करके उसका रस लिया जाए और आरोग्यवर्धिनी वटी एक सुबह एक शाम इसके साथ दी जाए, तो जो गाउट संबंधी प्रॉब्लम है, वो गठिया संबंधी जो प्रॉब्लम है, आमवात संबंधी जो तकलीफ है, वो सब हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। दोस्तों ये गिलोय है, अमृत है। मेरे पास एक यति की 700 वर्ष पुरानी पुस्तक है, उसमें लिखा है, जैसे कहा जाता है कि त्रिफला को शहद घी के साथ चाटने से आदमी 100 कोस तक जा सकता है हाथी को तोड़ करके। ऐसे इसके बारे ऐसे इसके बारे में कहा गया है कि यदि इसके कांड को, पंचांग को निकाल लीजिए जड़ सहित और उसको चूर्ण करके यदि आप लेते हैं एक चम्मच चूर्ण एक चम्मच शहद के साथ, या दो चम्मच शहद के साथ लेते हैं और ऊपर से गो दूध पीते हैं तो आप में इतनी शक्ति आ जाती है कि हाथी के समान बल उत्पन्न हो जाता है शरीर के अंदर। ये ऐसा कहना है उस शास्त्र का। दोस्तों, ये बहुत दिव्य वनस्पति है, बहुत दिव्य वनौषधि। इसका सत कई प्रकार के कामों में काम में लिया जाता है। नेत्र रोगों में भी मैंने एक उपयोग किया इसका कि इसको कूट करके इसका रस निकाल लिया और रस को रखा रहने दिया। पाँच सात दिन के अंदर जो सफ़ेद सफ़ेद इसका जो सत्व होता है वो नीचे बैठ जाता है और रस ऊपर रह जाता है। तो हम क्या करते हैं कि रस को अलग से निकाल देते हैं और सत्व को सूखने देते हैं। तो वो सत्व लिया मैंने पचास ग्राम, सेंधव लवण लिया मैंने पचास ग्राम, दोनों को बढ़िया खरल किया। खरल करने के बाद शहद मिलाया उसमें ताकि उसका अच्छे से पेस्ट बन जाए छोटी मधुमक्खी का, और जस्ते की शुद्ध सलाई से उसको आंखों में लगाया तो नेत्रों के कई प्रकार के रोगों से हमको बचाता है। ये दिव्य वनस्पति है। इसकी एक बात और देखिए, इसके फलों की यदि आप माला बनाएंगे और गले में पहनेंगे तो सर्पदंश से आप बचे रहेंगे, सर्प आपको नहीं काट सकता, ऐसा शास्त्र में इसका मत है। दोस्तों नमस्कार, ये मैंने आपको गिलोय के कुछ गुणों से जिनकी जानकारी मेरे को थी उससे अवगत कराया। धन्यवाद।